नमस्कार। आज इस वीडियो में हम जानेंगे बच्चों के लिए कितना स्क्रीन टाइम एक्सेप्टेबल है, स्क्रीन टाइम ज़्यादा होने से उनको क्या-क्या नुकसान हो सकता है और इसे छुड़ाने के लिए हम क्या-क्या उपाय कर सकते हैं। अमेरिकन एकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स मतलब अमेरिका में शिशु रोग विशेषज्ञ की एक संस्था, उसके अकॉर्डिंग ज़ीरो से दो साल वाले बच्चों को किसी भी तरह का स्क्रीन ऑफर नहीं किया जाना चाहिए। दो से बारह साल वाले बच्चों के लिए एक घंटे का समय और बारह साल से बड़े बच्चों में दो घंटे तक का समय एक्सेप्टेबल है। अगर इससे ज़्यादा स्क्रीन टाइम होगा तो बच्चों में क्या-क्या समस्याएँ आ सकती है। नंबर एक, ओबेसिटी, जो कि बहुत ज़्यादा खाने से और लेस एक्टिव लाइफ जीने से यह हो सकता है। बच्चों में irritable behaviour, aggressive behaviour, sleep disturbances जैसी समस्याएँ हो सकती है। स्कूल परफॉर्मेंस बच्चों का पुअर हो सकता है, उनके ग्रेड में गिरावट आ सकती है। क्रॉनिक नेक और बैक प्रॉब्लम, गर्दन और कमर में दर्द की समस्याएँ हो सकती है। आई रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं जैसे dryness, itching, redness, vision loss decrease होना, हेडेक रिलेटेड इश्यूज। और इसे कैसे कम किया जा सकता है? अपने बच्चे को आउटडोर एक्टिविटी करने के लिए प्रमोट करें। डेली या वीकली गोल सेट करें कि इस हफ्ते या डेली आपको कितना स्क्रीन टाइम कम करना है। सडनली उसका स्क्रीन टाइम कम ना करें। बच्चे के सामने आप स्वयं मोबाइल या किसी भी तरह का गैजेट स्क्रीन से रिलेटेड यूज़ ना करें। घर में एक स्क्रीन फ्री जोन बनाएँ, जैसे कि लंच के टाइम या डिनर के टाइम कोई फ़ोन यूज़ नहीं करेगा या पर्टिकुलर इस आवर के टाइम कोई फ़ोन यूज़ नहीं करेगा।